हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल GK GSS को और घंटा वाला बटन दबाइए जिससे हमारी हर वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन प्राप्त कर सकें। आइए चलते हैं आज के टॉपिक पर।
हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा वीडियो है भारतीय संविधान से संबंधित है। अभी तक हम अपने वीडियो में भाग पाँच तक बता चुके हैं, जितने भी अनुच्छेद हैं उनके बारे में हम आपको संक्षिप्त रूप में बता चुके हैं। आज का हमारे वीडियो भाग छः से संबंधित है संविधान के। तो आइए हम आपको बताते हैं भाग छः के संबंध में। आप हमारे इस वीडियो को पूरा देखें फ्रेंड्स, जिससे आपको जानकारी हो सके और आपके एग्जाम में आपके लिए हेल्पफुल हो सके। तो आइए हम देखते हैं भाग छः से संबंधित। राज्यपाल, राज्य से संबंधित है भाग छः जो है, अध्याय एक साधारण में अनुच्छेद एक सौ बावन दिया गया है। अनुच्छेद एक सौ बावन में परिभाषा दी गई है राज्य की। उसके बाद आता है अध्याय दो में कार्यपालिका का वर्णन किया गया है, जो राज्यपाल से संबंधित है। कार्यपालिका राज्यपाल से संबंधित होती है। उसमें क्या दिया गया है, अनुच्छेद एक सौ तिरपन में राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति के संबंध में प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद एक सौ चौवन में राज्य की कार्यपालिका की शक्ति का वर्णन किया गया है और अनुच्छेद एक सौ पचपन में राज्यपाल की नियुक्ति के संबंध में उल्लेख किया गया है। ये तीनों ही अनुच्छेद इंपॉर्टेंट हैं, जिस पे हमने हाईलाइट किया है। वो अनुच्छेद इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट है, तो आप लोग उस पर ध्यान दीजिएगा। आइए हम चलते हैं अगले अनुच्छेद पे। अनुच्छेद एक सौ छप्पन में राज्यपाल की पदावधि के बारे में उल्लेख किया गया है और अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में राज्यपाल नियुक्ति होने के लिए अर्हताएं क्या-क्या होती हैं उनके बारे में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ अट्ठावन में राज्यपाल के पद के लिए शर्तें कौन-कौन सी होगी उसका उल्लेख किया गया है और अनुच्छेद एक सौ उनसठ में राज्यपाल द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान के संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ साठ में कुछ आकस्मिकताओं में राज्यपाल के कृत्यों का निर्वहन के संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ इकसठ में क्षमा आदि की और कुछ मामलों में दंडादेश के निलंबन, परिहार या लघुकरण की राज्यपाल की शक्ति के बारे में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ बासठ में राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार के संबंध में वर्णन किया गया है। फ्रेंड्स, ये सभी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण है, आप लोग इन पे ध्यान दीजिएगा। जो यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हैं Political science से, उनके लिए भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये इसमें ये पूछा जाता है, आर्टिकल से संबंधित प्रश्न आते हैं। आइए चलते हैं, हम देखते हैं आगे। मंत्रिपरिषद, अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में राज्यपाल को सहायता और सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद होगी। अनुच्छेद एक सौ चौंसठ में मंत्रियों के बारे में अन्य उपबंध किया गया है। आगे क्या है, राज्य का महाअधिवक्ता। अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में राज्य के महाअधिवक्ता का उल्लेख किया गया।
आगे हम देखते हैं फ्रेंड्स, सरकारी कार्य का संचालन के संबंध में हम देखते हैं। एक सौ पैंसठ राज्य का महाधिवक्ता है, सरकारी कार्य के संचालन में क्या दिया गया है। अनुच्छेद एक सौ छियासठ में राज्य की सरकार के कार्य का संचालन के संबंध में उल्लेख किया गया अनुच्छेद एक सौ छियासठ में। और अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में राज्यपाल को जानकारी देने आदि के संबंध में मुख्यमंत्री के कर्तव्य कौन-कौन से होंगे उस संबंध में उल्लेख किया गया है। अध्याय तीन राज्य का विधानमंडल से संबंधित है, उसमें क्या दिया गया है आइए हम देखते हैं। साधारण, साधारण में दिया गया है अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में राज्यों के विधानमंडलों का गठन के संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में राज्यों में विधान परिषदों का उत्सादन या सृजन के संबंध में दिया गया है। अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में कि राज्य जिनकी इच्छा हो विधान परिषद को रखें या न रखें उसके संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ सत्तर में विधानसभाओं की संरचना के संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर में विधान परिषदों की संरचना के संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ बहत्तर में राज्यों के विधानमंडलों की अवधि क्या होगी उसके संबंध में उल्लेख किया गया है। आगे हम देखते हैं अनुच्छेद एक सौ तिहत्तर में राज्य के विधानमंडलों, राज्य के विधानमंडल की सदस्यता के लिए अर्हता क्या-क्या होंगी उसके संबंध में उल्लेख किया गया है। फ्रेंड्स, आप लोग हमारे वीडियो को अच्छे से देखें और इसको समझें जिससे आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल हो सके। हम अपने अगले वीडियो जो हम अपना लाएंगे उसमें हमारे एक अनुच्छेद के बारे में आपका उसका विस्तृत विवरण बताएंगे हर एक अनुच्छेद के बारे में। आइए हम अगला अनुच्छेद देखते हैं। अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर में राज्य के विधानमंडल के सत्र, सत्रावसान और विघटन के संबंध में उल्लेख किया गया अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर में। अनुच्छेद एक सौ पचहत्तर में सदन या सदनों में अभिभाषण का और उनको संदेश भेजने का राज्यपाल का अधिकार, ये इम्पोर्टेंट है। अनुच्छेद एक सौ छिहत्तर में राज्यपाल का विशेष अभिभाषण के संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ सतहत्तर में सदनों के बारे में मंत्रियों और महाधिवक्ता के अधिकार के संबंध में उल्लेख किया गया है। आगे है राज्य के विधानमंडल के अधिकारी, अधिकारी के संबंध में है राज्य के विधानमंडल के अधिकारी कौन-कौन से होंगे। अनुच्छेद एक सौ अठहत्तर में विधानसभा का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ उन्यासी में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का पद रिक्त होना, पदत्याग और पद से हटाया जाना के संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ अस्सी में अध्यक्ष के पद के कर्तव्यों का पालन करने या अध्यक्ष के रूप में कार्य करने की उपाध्यक्ष या अन्य व्यक्ति के शक्ति के संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ इक्यासी में जब अध्यक्ष या उपाध्यक्ष को पद से हटाने का कोई संकल्प विचाराधीन है तब उसका पीठासीन न होना के संबंध में उल्लेख किया गया है।
अनुच्छेद एक सौ बयासी में विधान परिषद का सभापति और उपसभापति के संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ तिरासी में सभापति और उपसभापति का रिक्त होने पर, उपसभापति का पद रिक्त होने पर या पद त्याग और पद से हटाए जाने के संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ चौरासी में सभापति के पद के कर्तव्यों का पालन करने या सभापति के रूप में कार्य करने का उपसभापति या किसी अन्य को शक्ति के संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ पचासी में जब सभापति या उपसभापति को पद से हटाने का कोई संकल्प विचाराधीन है, तब उसका पीठासीन न होना के संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ छियासी में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष तथा सभापति और उपसभापति के वेतन और भत्तों से संबंधित है। अनुच्छेद एक सौ सतासी राज्य के विधानमंडलों का सचिवालय से का उल्लेख किया गया है। इसमें कार्य संचालन के बारे में आइए देखते हैं कौन सा अनुच्छेद है। अनुच्छेद एक सौ अट्ठासी सदस्यों द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान के संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ नवासी में सदनों में मतदान रिक्तियों के होते हुए भी सदनों के कार्य करने की शक्ति और गणपूर्ति के संबंध में उल्लेख किया गया है। सदस्यों की निर्हर्ताएं क्या होंगी? डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ मेंबर्स। अनुच्छेद 190 में स्थानों का रिक्त होना के संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ इक्यानवे में सदस्यता के लिए निर्हर्ताएं क्या-क्या होंगी उसके संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ बानवे में सदस्यों की निर्हर्ताओं से संबंधित प्रश्नों पर विनिश्चय किसका होगा इसके संबंध में उल्लेख किया गया है। और अनुच्छेद एक सौ तिरानवे में अनुच्छेद 188 के अधीन शपथ लेने, प्रतिज्ञा करने से पहले या अर्हरित न होते हुए या निरहरित किए जाने पर बैठने और मत देने के लिए शक्ति के संबंध में उल्लेख किया गया है। आइए आगे देखते हैं फ्रेंड्स, राज्यों के विधानमंडलों और उनके सदस्यों की शक्तियों, विशेषाधिकार और उन्मुक्तियों के बारे में किस अनुच्छेद में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ चौरानवे में विधानमंडलों के सदनों की तथा उनके सदस्यों और समितियों की शक्तियां, विशेषाधिकार आदि के संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ पंचानवे में सदस्यों के वेतन और भत्तों से संबंधित है। विधायी प्रक्रिया के अंतर्गत कौन-कौन से अनुच्छेद हैं? अनुच्छेद एक सौ छियानवे विधेयकों के पुनः स्थापन और पारित किए जाने के संबंध में उपबंध का उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ सत्तानवे में धन विधेयकों से भिन्न विधेयकों के बारे में विधान परिषद की शक्तियों पर निर्बंधन के संबंध में उल्लेख किया गया है।
अनुच्छेद एक सौ अट्ठानबे में धन विधेयकों के संबंध में विशेष प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है और अनुच्छेद एक सौ निन्यानवे में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है। अनुच्छेद एक सौ निन्यानवे में ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। धन विधेयक की जो राज्य के संबंध में है उसमें परिभाषा दी गई है, इसको आप लोग देखिएगा। ये अनुच्छेद एक सौ निन्यानवे में। अनुच्छेद 200 में विधेयकों पर अनुमति के संबंध में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद 201 में विचार के लिए आरक्षित विधेयक के संबंध में उल्लेख किया गया है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में मैं आपको भाग छः के, ये पहला भाग छः का पहला पार्ट है, संविधान के भाग छः का पहला पार्ट, दूसरा पार्ट हम अगले वीडियो में आपको देंगे। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। आप लोग देखिएगा, इसके बाद इसके आगे की वीडियो में हम देंगे वित्तीय विषयों के संबंध में प्रक्रिया के आगे और राज्यपाल की विधायी शक्तियाँ क्या होंगी, राज्यों के उच्च न्यायालय के संबंध में हम आपको बताएंगे। फ्रेंड्स, आप हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखिए और शेयर कीजिए, जिससे आपके लिए हेल्पफुल हो सके और आगे के लोग भी शेयर करने से जिससे दूसरे लोग भी देख सके ज़्यादा से ज़्यादा। आप हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फ्रेंड्स, बस इतना ही आज के वीडियो में। धन्यवाद फ्रेंड्स।